चलिए देखिए पॉलिनोमियल की प्रैक्टिस में ये क्वेश्चन आपके सामने है p x equal to five x plus eight x minus four x square. आपको यदि ये भी बोला गया है कि इसका एक फैक्टर दिया गया है तो दूसरा फैक्टर फाइंड कर लो, ये भी बोला जा सकता है, या दोनों फैक्टर फाइंड कर लो। कैसे करोगे बच्चों? अब सबसे बड़ी चुनौती आपके सामने ये है कि जैसे ही आप इसको लिखोगे a x square plus b x plus c की फॉर्म में, तो आपके सामने आ जाएगा माइनस फोर, जिसको देख करके आप घबरा जाओगे कि सर ये माइनस फोर क्यों आ गया हमारे सामने। तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, आप माइनस साइन कॉमन ले सकते हो और ये इक्वेशन बन जाएगा आपके पास four x square minus eight x minus five. क्यों लिखा जा सकता कि नहीं लिखा जा सकता? बिल्कुल लिखा जा सकता है। आपने माइनस फोर यहाँ पे माइनस साइन कॉमन ले लिया तो फोर एक्स स्क्वायर प्लस में बन गया है। अब आप केवल अंदर वाले को फैक्टराइज करो, बाकी सब काम हो जाएगा आपका। आप अंदर वाले को फैक्टराइज करो, तो मैंने तरीका बताया था, अगर आप भूल गए हैं कि four x square minus eight x minus five, इसको फैक्टराइज करने के लिए सबसे पहले आप इसकी standard equation a x square plus b x plus c से कंपैरिजन कीजिए। बोलिए ए की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू कितनी है, माइनस एट है, फोर ओनली बेटा है, और सी की वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव। चिन्हों के साथ लेंगे अलॉन्ग विद द साइन. अब बेटा आप क्या करते हैं, शुरू वाले का अंत वाले से मल्टीप्लाई करिए, तो कितना आ गया बोलिए, नहीं आया, माइनस ट्वेंटी आया, ठीक है ना। Twenty four into five minus twenty आएगा प्रोडक्ट करने पर। तो आपको प्रोडक्ट करने पर ऐसे दो नंबर चाहिए कि माइनस ट्वेंटी आए, और सम करने पर कितना आए बेटा, माइनस एट। सम करने पर माइनस एट, तो क्या है टेन और माइनस टू की minus ten plus two, plus two, हाँ तो जिन्होंने टेन और माइनस टू कर दिया उनको यहीं पर ज़ीरो मिल गया, but minus ten plus two वाले आगे बढ़ सकते हैं। तो माइनस लगाया यहाँ पे, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का टेन एक्स और प्लस का टू एक्स और माइनस का फाइव, बिल्कुल सही चल रही बात। यहाँ पे देखिए इन दोनों से क्या कॉमन है बेटा, टू एक्स कॉमन है। क्या कॉमन है, टू एक्स कॉमन है, तो क्या बच जाएगा अंदर यहाँ पे, टू एक्स बचेगा और माइनस फाइव बचेगा। और इसी चीज़ को रिपीट कराने के लिए मैं यहाँ से वन कॉमन ले लूँगा, तो टू एक्स माइनस कितना, five. Okay, so two x minus five आ गया और ब्रैकेट में आ गया कितना, टू एक्स प्लस वन, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ पे, और हाँ एक माइनस साइन बाहर बैठा हुआ है, इसको माइनस यानी माइनस वन। अब आप चाहें तो इस माइनस साइन का किसी एक से मल्टीप्लाई करिएगा, ये प्लस नहीं है बीच में कि दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ये माइनस है मल्टीप्लाई है, तो या तो इसमें मल्टीप्लाई कर दो अगर करना है तो, या तो इसमें मल्टीप्लाई कर दो। तो क्वेश्चन में ये कहा गया था कि इसका अगर, तो इसका दूसरा फैक्टर, यदि इसका एक factor two x plus one है तो इसका दूसरा फैक्टर या तो आप माइनस के साथ ऐसे ही लिख सकते हो, अदरवाइज माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दो, माइनस फाइव प्लस फाइव बन जाएगा।
और plus two x minus two x, ठीक है। तो ये हो गया इसका फैक्टराइजेशन। अब चलिए दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन जो है हमारे पास वो ये है, क्वेश्चन में कहा गया है if you having a polynomial P x, आपके पास पॉलिनोमियल है, जो पॉलिनोमियल आपको दिया गया है वो दिया गया है फाइव प्लस एट एक्स और minus four x square. Question में कहा गया है अगर इसका एक factor two x plus one है, अगर इसका एक टुकड़ा टू एक्स प्लस वन है तो इसका दूसरा टुकड़ा क्या होगा? दिख रहा है आपको? हाँ, तो चेक कर लीजिए, यही इसका राइट ऑप्शन है। दूसरा टुकड़ा इसका होगा five minus two x. So the second part will be five minus two x, the second factor equal to five minus two x. तो एक फैक्टर है, दूसरा फैक्टर आप ऐसा निकाल सकते हैं। एक और तरीका है डिवीज़न करके, बट जब हमारे पास ये मेथड है तो हम क्यों जाएं लॉन्ग डिवीज़न पे, है ना जी। तो हम इस तरीके से कर लेंगे। क्लियर, नोट कर लें इसको। बोला गया है, ये आपके सामने क्वेश्चन है, इसको फैक्टराइज करने को बोला गया है और कह रहा है कि एक फैक्टर इसका x plus y plus z है। गलती से पेन भी चला ली तो ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। ये देखिए ए कॉमन है भाई साहब, x plus y plus z, यहाँ से बी कॉमन ले लीजिए तो क्या आ गया x plus y plus z. अब ये देखिए दोनों कॉमन है तो दोनों को आप दोनों को कॉमन ले लीजिए, x plus y plus z, bracket में क्या बच गया ए प्लस बी। लो दो टुकड़े हैं, पहला टुकड़ा ये गिवन है, दूसरा टुकड़ा आपसे पूछा गया है कि what is the another factor, answer आ गया ए प्लस बी। कॉमन लेना था इस क्वेश्चन में और कुछ नहीं।